Hello aspirants, this is Ahir and welcome back to SSBCrackExams. Geetika Srivastava, अब इस नाम को याद रख लीजिएगा क्योंकि इतिहास में अब इस नाम को कोई भी भुला नहीं सकेगा, क्योंकि Geetika Srivastava जी बनी हुई हैं पहली महिला जो इंडियन मिशन को हेड करेंगी pakistan इस्लामाबाद में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या कुछ हमारे रिलेशनशिप्स रहे खासकर pakistan से, एज फार एज हमारे हाई कमीशन से रिलेटेड, यानी कि डिप्लोमेटिक रिलेशंस हमारे किस तरीके से रहे हैं। और सिंस 2019 जब से आर्टिकल 370 को अब्रोगेट किया हुआ है, हम दोनों कंट्रीज के बीच रिलेशनशिप्स थोड़े बहुत हमने ईच अदर को डाउनग्रेड किया हुआ था यहाँ पर स्टेटस। तो अभी दोनों कंट्रीज ने नए नए इस तरीके से फॉरेन डिप्लोमेट्स को अपॉइंट किया हुआ है। तो आज के इस वीडियो में मैं ए टू जेड उसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करने की कोशिश करूंगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो रिसेंटली न्यूज चैनल में छाया हुआ था कि भारत ने मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने Geetika Srivastava जी को, जो कि इंडियन फॉरेन सर्विस हैं, उन्हें नए इंचार्ज की तरह यहाँ पर हाई कमीशन की तरह इस्लामाबाद में अपॉइंट किया हुआ है और ये पहली महिला होंगी जो इतना प्रेस्टिजियस पोस्ट होल्ड करेंगी। करंटली वो जॉइंट सेक्रेटरी की तरह मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में काम कर रही हैं और वो सक्सीड करेंगे डॉक्टर एम सुरेश कुमार को, जो कि बहुत ही जल्द न्यू दिल्ली को रिटर्न करने वाले हैं। तो थोड़ा बहुत हम Geetika Srivastava जी के बारे में देखते हैं। तो 2005 बैच के इंडियन फॉरेन सर्विस की वो ऑफिसर हैं और करंटली वो जॉइंट सेक्रेटरी की तरह मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल हेडक्वार्टर्स के मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के हेडक्वार्टर्स में सर्व कर रही हैं और इंडो पैसिफिक डिवीजन के बारे में वो देख रही हैं, यानी कि उस विंग को वो हेड कर रही हैं। और Geetika Srivastava जी को मैंडेरियन लैंग्वेज अच्छी तरीके से आती है। चाइना में वो फॉरेन इंडियन डिप्लो इंडियन एम्बेसी को उन्होंने वहाँ पर सर्व किया हुआ था 2007 से 2009 में, तो वहीं पर अपनी फॉरेन लैंग्वेज ट्रेनिंग में उन्होंने मैंडरिन लैंग्वेज भी सीखी हुई थी। और साथ ही साथ कोलकाता के रीजनल पासपोर्ट ऑफिस में भी उन्होंने कई सारे इंपॉर्टेंट पोजीशंस होल्ड किया हुआ है। और साथ ही साथ डायरेक्टर भी रही वो इंडियन ओशन रीजन डिवीजन की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में। तो बहुत ही अच्छी क्रेडिबिलिटी इनकी मानी जा रही है। और अभी देखते हैं थोड़ा बहुत 1947 से india और पाक के बीच हाई कमीशन के रिलेशनशिप्स किस तरीके से रहे हैं। देखिए, एक वर्ड कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि एम्बेसी और हाई कमीशन के बीच फर्क क्या होता है। देखिए, डिप्लोमेटिक मिशंस जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज के बीच होता है, जैसे कि india pakistan, तो उसे हम हाई कमीशंस कहते हैं। वही अगर नॉन कॉमनवेल्थ कंट्रीज के बीच होता है तो हम उसे एम्बेसीज कहते हैं। तो ये डिस्टिंक्शन हमें पता होना चाहिए। तो अब इंडियन pakistan हाई कमीशंस के बारे में बात करते हैं। तो 1947 से ये जर्नी शुरू हुई और पहले हमने श्री प्रकाशा जी को वहां पर भेजा हुआ था, जो कि एक फ्रीडम फाइटर भी थे और एडमिनिस्ट्रेटर भी थे। एंड उनके बाद हमने लगभग आज तक 22 हेड ऑफ द मिशंस भेजे हुए हैं pakistan को। बीच में कई सारे वॉर्स वगैरह भी हुए, कई बार हमारे दोनों कंट्रीज के बीच बिटर रिलेशनशिप्स, राइवलरीज भी हमें देखने को मिली हुई है। लेकिन अब तक जितने भी 22 हेड ऑफ द मिशंस भेजे पूरे के पूरे मेन ही थे, यानी कि मेल ही थे, मर्द ही थे, औरत कोई भी नहीं थे। तो ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि Geetika Srivastava जी ये इतना प्रेस्टिजियस सा मिशन वो हेड करेंगे। और last Indian high commissioner Islamabad को जो थे वो अजय बिसारिया जी थे। और आर्टिकल 370 के अब्रोगेशन के बाद 2019 में हमारे रिलेशनशिप्स थोड़े बहुत अच्छे नहीं हुए and because of that both the countries decided to call back their Indian high commissioners. और वुमेन, देखो ऐसा नहीं है कि वुमेन डिप्लोमेट्स कभी पोस्ट ही नहीं किए गए क्या pakistan में, बिल्कुल किए गए। वहाँ पर इंडियन एम्बेसी जो है, ऑफिस जो है, वहाँ पर कई सारे वुमेन को भी पोस्टिंग की, लेकिन इतने हाईएस्ट लेवल पर कभी भी पोस्टिंग नहीं हुई है, क्योंकि इस्लामाबाद को एक नॉन फैमिली पोस्टिंग की तरह डिक्लेयर किया गया है, खासकर इंडियन डिप्लोमेट्स के लिए, क्योंकि माना जाता है कि बहुत ही हार्डशिप ये पोस्टिंग है और यूजुअली ये लिमिट करता है वुमेन ऑफिसर्स को वहाँ पर असाइनमेंट्स लेने के लिए, pakistan में लेने के लिए। सो बिकॉज ऑफ दैट हमने वुमेन को अपॉइंट यहाँ पर ज़्यादातर नहीं किया। pakistan ने भी अब यहाँ पर एक डिसीजन लिया और उन्होंने मिस्टर साद, ये भी एक फॉरेन डिप्लोमेट ही हैं, सो pakistan के रिप्रेजेंटेशन के लिए जो कि करंटली डायरेक्टर जनरल की तरह सर्व कर रहे हैं अफगानिस्तान, ईरान और Turkey desk foreign minister Pakistan, तो उन्हें as incharge for Delhi affairs यहाँ पर पोस्ट किया गया। यानी कि म्यूचुअली अब एक दूसरे के साथ अब डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप्स हम नॉर्मलाइज करने की भी कोशिश कर रहे हैं, यही हम कह सकते हैं इस अपॉइंटमेंट को लेकर। तो ये थी चंद बातें आपको इस वीडियो में जाननी थी। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledged online course available है। हर महीने इसके नए बैच स्टार्ट होते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इंफॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। We also provide you courses like NDA, CDS, AFCAT and Warrior Written is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my video. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, nda, cds, afcat जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।